जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। हम लोग अपना CTET की प्रिपरेशन कर रहे हैं दिसंबर की, ठीक है ना। और हमने अपना CDP का प्रीवियस ईयर का एक सीरीज चला रखा है जिसमें हम लोग हर दिन एक नए PREVIOUS YEAR PAPER को डिस्कस करते हैं एकदम डिटेल में, ठीक है ना। अभी तक आपका डे 9 तक हो चुका है, आज आपका 10वां दिन है इसका CDP DISCUSSION का प्रीवियस ईयर, ठीक है ना। तो इसमें हम ऐसे सारे क्वेश्चंस लेते हैं जो पिछले पेपर्स में आपसे पूछे गए हैं, ठीक है। तो इसमें मेरा जो टारगेट है आप लोगों के लिए, ये लगभग मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों के लिए कुल लगभग 20 पेपर मैं यहाँ पे डिस्कस करूँ आप लोगों के साथ, ठीक है ना। तो आप लोग एक एक पेपर को अच्छे से एनालिसिस कीजिए। यकीन मानिए अगर आपने ध्यान से इसको एनालिसिस कर लिया ये 20 पेपर, तो आपके 30 में 30 कहीं नहीं गए हैं, क्योंकि मैं इस पे सारी चीज़ों को बहुत डिटेल में समझाता हूँ, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज की क्लास को आगे बढ़ाया जाए, ठीक है। और जो लोग चैनल पे नए हैं उनसे मैं कहना चाहता हूँ कि आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है ना, क्योंकि इसी तरीके से यहाँ पे हम लोग प्रिपरेशन करते रहते हैं, ठीक है। चलो ये रहा आज का आपका पहला क्वेश्चन। तो कोशिश किया करिए आप लोग भी क्वेश्चन को पढ़ करके पहले आंसर देने की कोशिश किया करिए, ठीक है ना। पहले क्वेश्चन को मैं ध्यान से पढ़ता हूँ, ठीक है ना। कह रहा है विकास की प्रक्रिया की क्या विशेषताएं होती हैं, ठीक है ना। तो विकास की प्रक्रिया की विशेषता के बारे में बात कर रहा है, DEVELOPMENT की प्रक्रिया का, ठीक है ना। तो अगर मैं DEVELOPMENT में थोड़ा ओवरऑल बात करना चाहूँ तो आप लोगों को मैंने सिखा रखा है कि जो विकास होता है, DEVELOPMENT होता है, वो भ्रूण मतलब कि गर्भ अवस्था से लेकर के मृत्यु तक चलती रहती है, ठीक है ना, जब तक व्यक्ति का अंत नहीं हो जाता है। तो विकास जो है एक सतत प्रक्रिया होती है, ठीक है ना। तो इसी के बारे में, इसी की विशेषता जानने के लिए हमसे कह रहा है कि कौन सी विशेषताएं हैं, ठीक है। तो इनके ऑप्शंस देख लेते हैं हम लोग एक एक करके। पहले ऑप्शन में कह रहा है यह प्रक्रिया बचपन तक ही सीमित है क्या? नहीं जी, ये बचपन तक नहीं सीमित है, लाइफ लॉन्ग चलती है ये, ठीक है ना। अगला क्या कह रहे हैं कि यह जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है। बिल्कुल सही बात है, ये जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कह रहे हैं इसकी शुरुआत जन्म के समय होती है, ठीक है ना। नहीं, जो विकास की शुरुआत होती है जन्म के समय नहीं होता है, जन्म से 9 महीने पहले जब बच्चा भ्रूण होता है, गर्भ में होता है, तभी से ये DEVELOPMENT की क्रिया जो है शुरू हो जाती है। तो ये आपका गलत हो गया, ठीक है। अच्छा, अगला कह रहे हैं इसकी शुरुआत गर्भधारण के समय होती है। हाँ बिल्कुल सही है, ठीक है ना। बोला जाता है ना बूम टू टूम तक चलती है ये, ठीक है ना, कौन सी DEVELOPMENT का प्रोसेस, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड एंड फोर्थ। अब मैं आपको कूट दिखा देता हूँ इसका, ठीक है ना, ये रहा। तो देखिए से, सेकंड और फोर्थ कहाँ दे रखा है, डी ऑप्शन में दे रखा है, तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलते हैं आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पे क्या दे रखा है, बहुत ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है ना। अच्छा, यहाँ पे कह रहा है कि विकास की संवेदनशील अवधि से क्या तात्पर्य है, ठीक है ना। जैसा आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जो DEVELOPMENT होता है काफ़ी सेंसिटिव पीरियड होता है, ठीक है ना। तो सेंसिटिव पीरियड का मतलब होता है ये एक ऐसी अवधि होती है जहाँ पे बच्चा सही, अगर उसको गलत धारणा मिल जाए तो बहुत जल्दी वो गलत चीज़ें भी सीख जाता है, ठीक है ना। अगर वो क्राइम की दुनिया के लोगों के साथ रहने लग जाए तो वो वहाँ भी चला सीख वो बन जाता है, या अच्छे लोगों के साथ रहता तो अच्छा बन जाता है, ठीक है ना। तो संवेदनशील से मतलब यही है कि जैसा एनवायरनमेंट उसे मिलेगा वो वैसा ही बन जाएगा, क्योंकि इस टाइम पीरियड में वो सीखने के लिए काफ़ी तत्पर रहता है, ठीक है ना। इसीलिए बोला जाता है किसका, विकास की संवेदनशील अवस्था। तो समझ गए ना। तो पहला अवस्था देखते हैं क्या कहना चाह रहे हैं। कह रहे हैं वह समय अवधि जब बच्चे अधिगम के कुछ प्रकारों के प्रति तत्पर होते हैं। हाँ बिल्कुल, यही टाइम पीरियड तो है। यहाँ पे बच्चे जो है अधिगम करने के लिए क्या रहते हैं, तत्पर रहते हैं कुछ भी सीखने के लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमें थोड़ा एक्टिव रहना पड़ता है कि इस एज में बच्चों को ऐसी संगति से बचाया जाए कि उन्हें कुछ गलत चीज़ों का लत लगे, ठीक है ना। तो इसीलिए इसे बोला जाता है ये सेंसिटिव होता है काफ़ी, ठीक है ना, ये सेंसिटिव टाइम पीरियड होता है। तो पहले ही ऑप्शन हमें तो सही मिल गया। बाकी क्या देखते हैं, कह रहा वह समय अवधि जब बच्चे बहुत भावुक होते हैं, नहीं ऐसा कोई नहीं है, यहाँ पे भावुक होने से कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है ना, सेंसिटिविटी का। कह रहे गर्भधारण से जन्म तक नहीं, शैशवावस्था नहीं, ठीक है ना। तो बात समझ गए क्या मैं कहना चाह रहा था, संवेदनशील क्या होता है, संवेदनशील का मीनिंग। चलो I hope अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, देखिए क्या कहना चाह रहा है इसमें, ठीक है। ये रहा एक पेडागॉजी का क्वेश्चन है। आपसे कह रहा है कि एक शिक्षिका के रूप में आपकी मान्यता है कि वातावरण का विकास पर निरंतर प्रभाव पड़ता है, ठीक है ना। आप एक टीचर हैं, आप ये मानती हैं कि वातावरण का किस पे, बच्चों के विकास पर निरंतर प्रभाव पड़ता है, ठीक है, कोई नहीं, ठीक है। फिर कह रहा है इस मान्यता के अनुरूप आपका क्या दृष्टिकोण रहेगा, ठीक है। तो आप एक टीचर की तरह क्या सोचेंगे, ठीक है। तो पहला देखते हैं, कह रहा है बच्चों को किसी भी समय सहायता प्रदान करेगी क्योंकि जीवन के अनुकूल परिस्थितियों की मदद से बच्चे आरंभिक नकारात्मक अनुभवों से उबर जाते हैं। तो बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही कह रहा है ये ना, यही तो कह रहे हैं एक आप अगर एक टीचर है तो आपकी मान्यता क्या है कि वातावरण से बच्चों के ऊपर कैसा प्रभाव पड़ता है विकास पे उनके, ठीक है ना। तो आपकी क्या राय होगी, हम तो यही कहेंगे ना कि बच्चों को किसी भी समय सहायता प्रदान करेगी, ठीक है ना। वातावरण में अगर वो चीज़ें सीखेंगे उन्हें हेल्प मिलेगी, टीचर होंगे तो हम क्या करेंगे, उन्हें हेल्प पहुंचाएंगे, ठीक है, स्कैफोल्डिंग देंगे, क्योंकि जीवन की अनु, अनुकूल परिस्थितियों की मदद से बच्चे आरंभिक नकारात्मक जो अनुकूल परिस्थितियों में रहेंगे तो जो भी शुरुआती कुछ नकारात्मक अनुभव उनके पास है वो उससे बाहर आ जाएंगे, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल मान लो कोई बच्चा ऐसा आता है किसी पिछड़े किसी पिछड़े उससे एनवायरनमेंट से आता है, उसे सीखने में कोई तकलीफ होती है, मतलब उसके अंदर नेगेटिव चीज़ें भरी हुई है, तो वो अच्छे वातावरण में आएगा तो हम उसे स्कैफोल्डिंग देंगे तो वो उस चीज़ नकारात्मक चीज़ से क्या होगा, उभर जाएगा, ठीक है ना। तो इसका तो मुझे ये करेक्ट आंसर लग रहा है फिलहाल। अभी बाकी ऑप्शन और देख लेते हैं। कह रहा है बदलाव को बढ़ावा देने के उद्देश्य से दिए गए अनुभवों को महत्वपूर्ण नहीं मानेगी। नहीं, गलत है, क्यों नहीं मानेगी, बदलाव तो पॉजिटिव आ गया, ठीक है ना। अगला क्या कहना चाह रहे हैं ये, अगला कह रहे हैं कि इस तथ्य पर विश्वास इस तथ्य पर विश्वास करेगी कि बच्चे जो किसी गुणधर्म जैसे मौखिक कौशल में प्रवीण या कमतर है वह आगे के चरणों में ज्यों का त्यों रहेंगे। अरे ऐसे नहीं रहता है, बच्चे आपके पास आएंगे तो कुछ इनके अंदर इंप्रूवमेंट होगा, ऐसा नहीं कि ज्यों का त्यों रहेंगे। अब आप हमारे चैनल पे आए हैं, हमसे कुछ पढ़ रहे हैं, तो आपके अंदर कुछ ना कुछ इंप्रूवमेंट तो रहेगा, ऐसा तो है नहीं कि जैसे थे वैसे ही बने रहेंगे, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल ही गलत हो गया। आगे क्या करें, जीवन के पहले के कुछ वर्षों में हुई प्र, प्रबल नकारात्मक घटनाओं से बाद में उबरा नहीं जा सकता, ये बिल्कुल गलत है। क्या आप मान लो कोई कुछ आप में से अगर मान लो कोई ऐसा है जो दो तीन बार अटेम्प्ट दिया CTET का तो वो फेल हो गया, तो क्या अब हम ये ठप्पा लगा दें कि अब आप पास ही नहीं हो सकते? ठीक है ना, ये तो गलत बात है। आपको अच्छी शिक्षा मिलेगी, आप, आपको क्वेश्चन समझाया जाएगा अच्छे से तो सौ परसेंट आप पास कर जाओगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये बिल्कुल गलत हो जाता है कि नहीं उभर पाएगी, बिल्कुल उभर पाएगा, ठीक है। तो I hope आपके क्वेश्चन का क्लियरिफिकेशन हो गया अच्छे से। चलो अब बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखिए, ठीक है ना। ये काफ़ी आसान क्वेश्चन की कैटेगरी में आता है। कह रहा है स्कूल के बच्चों के समाजीकरण में क्या भूमिका होती है। तो बच्चों का जो सोशलाइजेशन होता है उसमें स्कूल का क्या रोल होता है। तो हम आपको बताएं, बच्चों का समाजीकरण दो तरीके से होता है। एक को बोलते हैं प्राथमिक समाजीकरण, एक को बोलते हैं द्वितीयक समाजीकरण, ठीक है ना। प्राथमिक समाजीकरण में बच्चे के पीयर्स, मतलब जो उनके घर की फैमिली मेंबर होते हैं, वो आ जाते हैं प्राथमिक समाजीकरण में। घर से बाहर, चारदीवारी के बाहर जितना भी इन्वायरमेंट मिलता है, जहां से भी बच्चा कुछ सीखता है, वो सारे के सारे किस में आ जाते हैं, द्वितीयक में आ जाते हैं, द्वितीयक समाजीकरण में आ जाते हैं, ठीक है ना। द्वितीयक समाजीकरण की संस्था या एजेंसी कही जाती है। तो मुझे बताओ, क्या स्कूल घर में थोड़ी होता है? स्कूल तो घर की चारदीवारी के बाहर होता है। और जब स्कूल घर की चार दीवारी से बाहर गया तो इसका मतलब वो प्राथमिक अब नहीं रहा, वो द्वितीयक सामाजिक संस्था बन चुका है, ठीक है ना। तो यही पूछ रहे हैं समाजीकरण की क्या भूमिका होती है। क्या कह रहा है, कोई भूमिका, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। प्राथमिक नहीं होता है, द्वितीयक होता है, सेकेंडरी की संस्था का काम करता है द्वितीयक का, तृतीयक नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप बिल्कुल अच्छे से समझ गए होंगे, ठीक है। चलें आगे बढ़े, चलो आ चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है।
अगर यकीन मानिए, अगर आप सारे प्रैक्टिस सेट देखते हो ना, मैं एक एक क्वेश्चन आपके दिमाग में छाप दूंगा, इतनी प्रैक्टिस करवा दूंगा मैथ, साइंस और CDP की, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपसे कहना चाह रहा है, संक्रियाओं पर संक्रियाएं करने के कौशल किस चरण में विकसित होते हैं। पहले तो ये मीनिंग समझो, ये क्या कहना चाह रहा है, operation on operate on operations, मतलब संक्रियाओं पे संक्रियाएं करना किस चरण में आता है, ठीक है। संक्रियाओं पे संक्रियाएं करने से तात्पर्य ये है, सपोज that हम हैं और आप हैं, ठीक है ना। आ, एक थोड़ा सा वैसा एग्जांपल देता हूँ। मान लो किसी बच्चे का, किसी के दोस्त का क्या हो गया, ब्रेकअप हो गया, ठीक है ना। अब वो बहुत क्लोज फ्रेंड नहीं है, क्लोज तो मजाक बनाते हैं, ठीक है ना, थोड़ा सा दूरी का दोस्त है, ठीक है ना। तो क्या होगा, अगर एक दोस्त दुखी है तो उसके दुख को समझेगा, उस पर अपनी संक्रिया व्यक्त करेगा, तो वो क्या होगा, दुखी हो जाएगा, ठीक है ना। वहीं अगर मान लो किसी बच्चे की शादी पड़ती है, ठीक है ना, तो वो क्या होगा कि एक खुशी का माहौल रहेगा, तो उनकी संक्रिया, जो उनके यहाँ संक्रिया चल रही है, जो खुशी का माहौल है, उसको बच्चा फील करेगा और फील करके खुद भी क्या होगा, खुश होगा, ठीक है ना। तो जैसा समाज में संक्रियाएं चल रही हैं उसके अकॉर्डिंग अपनी खुद की संक्रिया देना होता है। ये स्टेज आती है जब बच्चा क्या हो जाता है, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में आ जाता है, मतलब कि अमू-, अमूर्त चिंतन करने के उसमें स्टेज में आ जाता है, ठीक है ना। तो अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में ये चीजें कर पाता है, संक्रियाओं पर संक्रिया। I hope इस एग्जाम्पल से आपको थोड़ा ज़्यादा समझ में आया होगा। मेरा मानना यह है कि देखो सारे बच्चे इसमें, हम लोग जितने भी यहाँ पे पढ़ रहे हो, सब लोग मास्टर डिग्री या फिर ग्रेजुएशन तो एटलीस्ट है ही, तो ये ऐसे एग्जाम्पल थोड़ा जेन्युइन है ताकि जल्दी समझ में आए, ठीक है। तो I hope समझ गए होंगे। और ये सब सोच कब विकसित होगी, जब आप काफ़ी लगभग काफ़ी एज के हो चुके होंगे और आप अमूर्त तरीके से चीज़ों को संक्रियात्मक तरीके से सोच पा रहे होंगे, ठीक है। तो I hope आपको इस आंसर, इसका जो आंसर है एकदम से समझ में आ गया होगा। चले आगे बढ़े, चलो आते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखिए क्या कहना चाह रहा है। कह रहा है आपसे कि जीन पियाजे के अनुसार बच्चे कैसे सीखते हैं, ठीक है ना। तो पियाजे जो बच्चों के सीखने को लेकर के उन्होंने अपनी धारणाएं दी हैं, तो उनका कहना है कैसे सीखते हैं। पहला कह रहे हैं कि निष्क्रिय नकल के माध्यम से, नहीं, निष्क्रिय तो किसी के भी कहने पे नहीं सीख सकता कोई बच्चा। निष्क्रिय है, पैसिव उसके है थॉट का है, तो वो तो सीख ही नहीं सकता, ठीक है। अगला कह रहे हैं कि सक्रिय अन्वेषण द्वारा, बिल्कुल सही है, ठीक है ना। तो जीन पियाजे का ये कहना था कि बच्चा अगर एक्टिव एक्सप्लोरर, एक्सप्लोरर है, ठीक है ना, सक्रिय अन्वेषण करता है तो वो अच्छे से सीखता है। जितना ज़्यादा काम है, जैसे सोचो अगर मैं आपको पढ़ाने में एक्टिव हूँ तभी तो आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊंगा और मेरे अंदर क्या कमियां रह गई उनको जांच परख पाऊंगा और अच्छे से सीख पाऊंगा कि और अच्छा कैसे पढ़ाएं।
और सोचो अगर आप भी एक्टिव रहते हैं, आप अपना जुड़ाव रखते हैं हमारे साथ, बीच में कमेंट्स करते हैं या नोटिफिकेशन चीज़ों का ध्यान देते हैं, एक्टिविटी मतलब एक्टिव रहते हैं, तो आप सीखोगे कि हाँ फला क्लास होती है Amrit Academy पे, ये ये प्रैक्टिस कराया जाता है। तो आप अगर एक्टिव तरीके से इन्वॉल्व रहेंगे तो यकीन मानिए जितना आप पैसिव तरीके से सीख रहे हैं उससे कई लाख गुना आप अच्छे तरीके से सीखोगे। इसीलिए मैं कहता हूँ कि इन्वॉल्वमेंट जरूरी होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे सक्रिय अन्वेषण द्वारा बच्चे क्या होते हैं, अच्छे से चीज़ों को सीखते हैं, ठीक है ना। क्या करें अनुसार, अनुसार बच्चे कैसे सीखते हैं, तो सक्रिय जब रहेंगे तभी सीखेंगे, समझिए। तो आगे से ध्यान रखना, एक्टिव रहना और कुछ ना कुछ कमेंट वगैरह करते रहा करो, ठीक है ना। चलो आगे बढ़े। देखिए पुरस्कार और दंड वगैरह तो नेगेटिव में चला जाता है, अनुकूल और अनुकूलन के माध्यम से नहीं, हर जगह अनुकूलन नहीं चलता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कहना चाह रहा है, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है। कह रहा है निम्नलिखित में से स्केफोल्डिंग यानी कि पाड़ का उदाहरण कौन सा है। तो पहले अगर समझो स्केफोल्डिंग होता क्या है। स्केफोल्डिंग वो होता है अगर बच्चा कोई चीज़ सीख रहा है तो उसको आप थोड़ा सा सहारा दे दो, ठीक है ना। जैसे मैं बार बार एग्जांपल लेता हूँ कि अगर आपके घर में कोई बच्चा साइकिल चलाता है तो आप उसको पकड़ के थोड़ी देर तक चलवाते हैं, फिर छोड़ देते हैं, वो चलता जाता है, मतलब आधा अधूरा आपने क्या किया, उसको सपोर्ट दे दिया, ठीक है ना। तो इसको बोला जाता है पहाड़ या ढांचा, ठीक है ना। तो कह रहे हैं कि इसमें से कौन सा इसका एग्जाम्पल है। कह रहा है बारंबार अभ्यास करवाना नहीं, ये तो ड्रिल की बात होगी, ये नहीं होगा। नकारात्मक पुनर्बलन नहीं होगा, उद्दीपन नहीं होगा। कह रहा है आधा हल किया हुआ उदाहरण दे देना, हाँ बिल्कुल सही है। आप मैथ का कोई क्वेश्चन लो, थोड़ा उसको रास्ता दिखा दो कि ऐसे ऐसे इतना हल कर दो, बाकी वो करे, तो ये आ जाता है किसमें, स्केफोल्डिंग के उसमें आ जाता है, ठीक है। तो I hope समझ में आ गया होगा आपको। चलो आगे बढ़े, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे देखिए क्या कहना चाह रहा है, <clears throat> समझिएगा ध्यान से। कह रहा है लेव वाइगोत्स्की ने खाली स्थान सिद्धांत में प्रतिपादित किया कि सीखने की प्रक्रिया एक संदर्भ में होती है, मनो मनोगतिक व्यवहार। देखो हम आपको बताते हैं, जब भी कहीं वाइगोत्स्की जी की बात आ जाए तो वहां पे तुरंत आप समाज को चले जाना, क्योंकि वाइगोत्स्की जी जितने भी अपने सिद्धांत देते थे समाज को केंद्र मान करके देते थे, ठीक है ना। तो ये बात अपने दिमाग में छाप लो, किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको वाइगोत्स्की दिखते हैं तो आपको क्या करना है, समाज और संस्कृति के परिप्रेक्ष्य में जाना है अगर पॉजिटिव क्वेश्चन है तो, ठीक है ना। तो यहाँ पे कह रहे हैं कैसा सिद्धांत था, तो यहाँ कह रहे हैं मनोसामाजिक नहीं था, व्यवहारवादी नहीं था, सूचना प्रसंस्करण नहीं था, बल्कि क्या था, सोशलाइट, सोशल मतलब कि सामाजिक सांस्कृतिक था, ठीक है ना। तो इन्हें सामाजिक सांस्कृतिक का विध भी माना जाता है। ये समाज को क्या करते हैं, केंद्र मान करके अपनी विचारधाराओं को रखते थे, ठीक है। तो I hope अब आपको समझ में आ गया होगा, वाइगोत्स्की मतलब समाज, तुरंत याद रख लेना, वाइगोत्स्की समाज, समाज वाइगोत्स्की, ठीक है ना, ऐसे याद रखो। चलो आगे बढ़े, आ जाते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन देखिए आपका क्या कहना चाह रहा है, थोड़ा बड़ा लिखा हुआ है लेकिन मैं इसको इंग्लिश वाला जब पढ़ना है वो पढ़ लीजिए, मैं थोड़ा सा ऊपर करता हूँ ताकि आपको ऑप्शंस भी दिख जाएं, ठीक है ना। ये रहा आपका क्वेश्चन, ठीक है। चलो, कह रहा है सुभिक्षा हमेशा अपनी कक्षा में नए अन्वेषण, प्रयोग, खेल और विभिन्न व्यवहारिक गतिविधियों के माध्यम से बच्चों को नया ज्ञान सर्जन करने का अवसर प्रदान करती है। मान लो सुभिक्षा कोई टीचर होंगी, ठीक है ना, वह बच्चों को मतलब फ्रीली बच्चों के हिसाब से सब कुछ दे रही हैं, वह किस प्रकार की कक्षा को बढ़ावा देना चाहती हैं। सबसे पहले तो प्रोग्रेसिव कक्षा की बात कर रही हैं। अरे भाई, जिस क्लासरूम में बच्चे को सब कुछ मिल रहा है, सपोर्ट मिल रहा है, खेलने को मिल रहा है, नई सोचने को मिल रहा है, सारा सपोर्ट मिल रहा है, तो वो क्या हो गया, एक प्रगतिशील कक्षा का ही तो उदाहरण है। और साथ ही साथ क्या है, बच्चे के हिसाब से हो रहा है, तो चाइल्ड सेंटर्ड भी है, ठीक है ना। तो यहाँ का जो करेक्ट आंसर होगा प्रगतिशील और बाल केंद्रित कक्षा का बढ़ावा दे रही है, ठीक है। तो बिना सोचे समझे आप इसका ए ऑप्शन करेक्ट कर देंगे, ठीक है। बाकी देखिए टीचर सेंटर तो ये तो नेगेटिव हो जाता है, नियंत्रक और मूल्यांकन केंद्रित ये भी नेगेटिव हो जाता है, व्यवहारवादी और इनाम केंद्रित, इनाम वगैरह भी नेगेटिव में आ जाता है, समझ गए। <clears throat> सॉरी, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। तो अच्छे से सीखते रहिए, ये प्रैक्टिस सेट को अटेंड करते रहिए, यकीन मानिए इतना आप लोग एक्सपर्ट हो जाएंगे। 20 क्लास ज़्यादा से ज़्यादा मान लो 20 दिन अगर मैं पढ़ाता हूँ इस चीज़ को, तो आधे आधे घंटे की लगभग क्लास होती है, तो 10 घंटा आपको पढ़ना है। अगर लास्ट में ये वीडियो आपको मिल रही है तो लगातार खींच देना, एक दो दिन के अंदर ही सारा निपटा लेना, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है कथन है आपके सामने, शिक्षकों को बच्चों की बुद्धिलब्धि मापने के लिए बुद्धिलब्धि की मानकीकृत परीक्षाओं का इस्तेमाल करना चाहिए। ये गलत बात है सरासर, ठीक है ना भाई। किसी की बुद्धिलब्धि मापने के लिए बुद्धिलब्धि जैसे क्वेश्चन वो एग्जाम नहीं कंडक्ट कराया जाता है, ठीक है ना। उनकी एक्टिविटी से ही समझा जाता है क्या लेवल है बच्चे का, कोई ऐसा नहीं मानक नहीं दिया जाता है, तो ये तो गलत हो गया। आगे क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं बुद्धिलब्धि में प्राप्त अंक शिक्षकों को विद्यार्थियों के अकादमिक प्रदर्शन और भविष्य में सफलता की भविष्यवाणी करने में मदद करता है। बिल्कुल गलत है। अच्छा ये बताओ, अगर आपको किसी बच्चे का आईक्यू पता चल गया तो क्या आप उसका भविष्य थोड़ी ना डिसाइड कर पाओगे? जैसे सपोज that मैं मान लो मेरा आईक्यू लेवल अच्छा है, ठीक है ना, अगर इसका ये मतलब नहीं कि मैं हर फील्ड में अच्छा हूँ, मुझे ये चीज़ें आती है, CDP आती है, मैथ साइंस आती है, वो मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ, आपको अच्छे से पढ़ा सकता हूँ, ठीक है ना। इस परिप्रेक्ष्य में मेरा आईक्यू लेवल मेरे सपोर्ट में है। मेरा आईक्यू लेवल कितना ही हाई क्यों ना हो, अगर मुझसे कोई कहे कि आप उर्दू ऐसे ही पढ़ा दो तो क्या मैं पढ़ा सकता हूँ क्या? तो मेरे आईक्यू लेवल से हर एक फील्ड को डिसाइड करना किसी के बस की बात नहीं है, ठीक है। तो ये बिल्कुल ही गलत बात कर रहा है यहाँ पे, ठीक है ना। क्या कि भविष्यवाणी तो कर ही नहीं सकते उसके लेवल पे, तो यहाँ पे तो दोनों ही गलत हो जाएगा, कथन भी और इसका तर्क भी गलत हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन का आंसर देख लीजिए कहाँ पे होता है, चौथे पे आई थिंक रहता है। ए और आर दोनों गलत है, तो यही आपका करेक्ट आंसर बन जाएगा। समझ गए? कोई दिक्कत हो तो कमेंट किया करो, मैं और एक्सप्लेन कर दिया करूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, जब तक आप लोग को समझ में नहीं आ जाता।
आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए क्या कहना चाह रहा है, बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है, ठीक है ना। कह रहा है हावर्ड गार्डनर का सिद्धांत। सबसे पहले तो ये जानिए हावर्ड गार्डनर ने बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया था। कई बार ये डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है, तो ये नाम आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। कह रहे हैं इनके सिद्धांत के अनुसार कलाकारों, वास्तुकारों और नाविकों के पास कौन सी बुद्धि अधिक मात्रा में होती है, ठीक है। तो देखिए हावर्ड गार्डनर ने जब बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया था, उन्होंने हर एक पैशन में रहने वाले, प्रोफेशन में रहने वाले लोगों की बुद्धि को अलग अलग डिसाइड किया था। जैसे देखो नाविक हो गया, वास्तुकार हो गया, या डिजाइनर हो गया, या आर्किटेक्ट हो गया, इनका उनका मानना था कि इनके अंदर स्थानिक बुद्धि जो है प्रबल होती है। क्यों? क्योंकि नाविक को पता है कि किस स्थान पे ज़्यादा गहराई है, किस स्थान पे समुद्र या तालाब जो है उभरा हुआ है, ठीक है ना। उसी तरीके से जो वास्तुकार होता है उसे भी इस चीज़ का आभास होता है कि कहाँ की ज़मीन कितनी समतल है। यहाँ इसके ही एग्जाम्पल में आपका टूरिस्ट भी आ जाता है, वो आपको बता सकता है कि पहाड़ों पे कहाँ पे जाना सही रहता है, कब लैंडस्लाइडिंग पॉसिबल है। तो उन्हें स्थानों की ज़्यादा नॉलेज होती है। ये मानचित्र वगैरह बनाने में इनकी बुद्धि बहुत तेज चलती है, ठीक है ना। तो ऐसी चीज़ों के लिए उन्होंने क्या बताया था कि कौन सी बुद्धि इनके में ज़्यादा एक्टिव रहेगी, तो ये रहती है स्थानिक बुद्धि, ठीक है ना। तो I hope आपको करेक्ट आंसर समझ में आ गया होगा। तो ये चीज़ें अपने दिमाग में बैठा लेना। ऐसे क्वेश्चन का तो कई बार आप अपने कॉमन सेंस भी आंसर दे पाएंगे कि स्थानिक बुद्धि किसमें होगा, जो स्थान से रिलेटेड काम धाम करेगा। अब हम अगर पढ़ा रहे हैं तो हमारे अंदर दूसरी टाइप की बुद्धि होगी, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको पता रहना चाहिए। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं अपने। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कहना चाह रहा है, बहुत ध्यान से पढ़िए। कथन में कह रहा है कि शिक्षकों को लड़कियों को विज्ञान व गणित की कक्षाओं में भागीदारी लेने होना चाहिए, करने लिख लो, करने से हतोत्साहित करना चाहिए। क्यों करोगे भाई हतोत्साहित, गलत है, ठीक है ना। लड़का हो या लड़की हो, मैथ की क्लास हो या साइंस की या आर्ट की, किसी की भी हो, सबको बराबर का हक मिलना चाहिए, किसी को भी हतोत्साहित नहीं कर सकते। तो अभी कथन तो गलत हो गया। आगे क्या कह रहे हैं, कारण क्या दे रहे हैं, तर्क कह रहे हैं लड़कियों में गणित व विज्ञान विषयों को पढ़ने की जन्मजात क्षमता नहीं होती है। ऐसा नहीं है लड़के कोई कब्जा लेकर के नहीं उतरे कि गणित वही पढ़ेंगे। बहुत सारी आजकल के टाइम में बच्चे अपने जो बहनें हैं वो देखोगे आप नीट में हो गया टॉप कर रही हैं, आईआईटीज़ में टॉप कर रही हैं, तो उसमें भी तो मैथ फिजिक्स तमाम आती है, ठीक है ना। तो ये एक जेंडर बायस को सपोर्ट करता है और जेंडर बायस वाले कभी भी आंसर नहीं लेने होते, ठीक है। तो यहाँ पे कथन भी गलत है और उससे रिलेटेड तर्क भी गलत है। तो ये देख लीजिए कौन से ऑप्शन में आता है, बोथ रॉन्ग I think ये चार में आता है, डी में ये रहा, दोनों ही गलत है आपके, ठीक है ना, समझ गए। चलो फटाफट से आगे बढ़ चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, जरा ध्यान से समझिए। अगला क्वेश्चन आपसे देखिए क्या कहना चाह रहा है, कह रहा है निम्न में से कौन सी प्रणाली विद्यार्थियों की विविध अधिगम जरूरतों को पूरा करने में बाधक है, ठीक है ना। तो कह रहा है विविध जरूरतों को पूरा करने में बाधक है, इसका मतलब हमें ना नेगेटिव आंसर को पकड़ना है, ठीक है ना। कह रहा है सहयोगात्मक, ये तो पॉजिटिव है तो ये आंसर नहीं होगा। कह रहा है पृथक व नामीकरण, ये आपका नेगेटिव होता है। देखिए पृथक करना, जैसे क्लासरूम में अलग अलग मान लो जाति के बच्चे हैं, अलग अलग फाइनेंशियल बैकग्राउंड से, तो उनको अलग कर दो, या ये ग्रेड दे दो कि ये टॉपर बच्चा है, ये फेलियर बच्चा है, इस तरह की चीज़ें ये नेगेटिव होती हैं, ठीक है ना। तो ये उनके अधिगम में बाधक पड़ सकती है। एक बच्चा शर्मिंदगी फील करेगा, अरे यार मुझे तो नहीं आता, टीचर मेरी बेइज्जती करती है, तो वो क्या करेगा, उसको प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है इन चीज़ों से। तो यहाँ पे ये नेगेटिव है तो ये आंसर बन सकता है आपका, ठीक है। बाकी क्या कहना चाह रहे हैं, सही से पढ़ा है ना, निम्नलिखित में से कौन सी प्रणाली विद्यार्थियों की विविध अधिगम जरूरतों को पूरा करने में बाधक है, हाँ ठीक है। उपयुक्त समावेशन, समावेशन तो पॉजिटिव होता है। कह रहा है विभिन्न शिक्षा शास्त्री पद्धति, ये भी गलत है, इसका जहां तक मुझे आंसर लग रहा है बी है, केवल और केवल बी, ठीक है ना। मुझे थोड़ा सा डाउट है लेकिन मैं I am sure कि ये बी है, अगर किसी को लगता है तो कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। मैं जानना चाहता हूँ ताकि आप लोग का थोड़ा सा इन्वॉल्वमेंट रहे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे क्या कहना चाह रहा है, बहुत अच्छा सा ये भी क्वेश्चन है, मूल्यांकन बेस है, असेसमेंट पे, ठीक है। कह रहा है मूल्यांकन किस उद्देश्य से नहीं किया जाना चाहिए, नेगेटिव आंसर ढूंढना है। कह रहा है बच्चों की तैयारी के स्तर का पता लगाने के लिए करना चाहिए। इससे जब हम मूल्यांकन करते हैं तो हमें बच्चों के कितने लेवल की तैयारी चल रही है वो पता चलता है। मैंने अभी एक क्वेश्चन दिया है ना, तो अगर आप जवाब देते हो तो मुझे पता चलेगा। बाकी मैं कम्युनिटी पोस्ट पे भी क्वेश्चन डालता हूँ, वहाँ से भी मुझे फीडबैक मिलता है कि किस लेवल की आपकी तैयारी चल रही है, ठीक है ना। तो बच्चों की तैयारी किस स्तर का स्तर का पता लगाना, ये तो पॉजिटिव हो गया, तो ये आंसर नहीं होगा, ठीक है। आगे क्या कह रहे हैं, बच्चों की अवधारणात्मक समझ में कमियों की पहचान करना, हाँ ये भी पॉजिटिव है, इसीलिए तो आकलन किया जाता है, मूल्यांकन किया जाता है कि भाई हम आपसे बार बार पूछते रहते हैं कि कोई चैप्टर हो, कोई सब्जेक्ट हो जो आपको लगता है कि नहीं तैयार हो पा रहा है, तभी तो फीडबैक लेते हैं, ठीक है ना। अगला क्या कह रहे हैं, बच्चों में प्रतिस्पर्धा की भावना पैदा करना, ये गलत है और यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि लड़वा रहे हैं कि जो पढ़ेगा वही टॉप करेगा, जो CTET टॉप करना है तो ये करो, तुम्हारा दोस्त इतना पढ़ रहा है तुम इतना और पढ़ो, नहीं, ऐसा नहीं आना चाहिए। मूल्यांकन का मतलब ये नहीं था कि हम आपसे फीडबैक लें कि दस बच्चे, अच्छा दस ने कमेंट किया तो यही पढ़ रहे होंगे, बाकी तो नहीं पढ़ रहे होंगे, या दस जिसने नहीं कमेंट किया वो तो फेल हो जाएंगे, वो नहीं पढ़ रहे हैं, ये गलत होता है, ठीक है ना। तो प्रतिस्पर्धा कभी नहीं होना चाहिए, कॉम्पिटेटिव को देख करके कभी मूल्यांकन का उद्देश्य नहीं होता है। तो यहाँ पे नेगेटिव यही है, यही इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे क्या कह रहे हैं, समझने में मदद करने के लिए बच्चा क्या कर सकता है, ये पॉजिटिव है तो ये आंसर नहीं होगा, ठीक है। तो I hope आपको क्वेश्चन का आंसर पता चल गया होगा। आगे बढ़ चलें, चलो ज़्यादा स्पीड में तो नहीं मैं कराता ना, वैसे थ्योरी वाले क्वेश्चन है, आप लोग समझ सकते हैं स्पीड में तो देख सकते हैं इतना। आगे क्या कह रहे हैं, बहुत ध्यान से पढ़िए।
कह रहे हैं लॉरेंस कोहलबर्ग के अनु, कोहलबर्ग के अनुसार नैतिक विकास क्या है? एक असतत प्रक्रिया है जो छह चरणों में होता है, तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है ना। लॉरेंस कोहलबर्ग का मानना था कि जो नैतिक विकास होता है एक असतत मतलब होता है, डिसकंटिन्यूअस प्रोसेस होता है जो छह चरणों में होता है। तो जब मैं कोहलबर्ग के बारे में पढ़ाऊंगा तो आपको सारे छह चरण बता दूंगा। यहाँ फिलहाल के लिए आपको ये आंसर याद रख लो चाहे, ठीक है ना। चलो <clears throat> बाकी ऑप्शन आप एलिमिनेट भी कर सकते हो। बच्चों के सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भों के पर निर्भर करता है, नहीं, ऐसा उन्होंने नहीं कहा था, ठीक है। तो इसका मैं इतना ही एक्सप्लेन करूंगा, बाकी मैं इसका चैप्टर लेके आने वाला हूं सबके बारे में, तो वहां पे डिटेल में पढ़ाऊंगा, ठीक है। चलो अच्छा, अगला क्वेश्चन देखिए, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। कह रहा है समावेशन की संस्कृति को किससे बढ़ावा मिलता है। समावेशन का मतलब ही पहले समझो, <clears throat> इंक्लूजन का क्या मतलब होता है। इंक्लूजन का मतलब होता है, समावेशन का ऐसा मतलब होता है, समावेशी क्लासरूम हो गया, उसमें ये होता है कि तमाम तरीके की विविधता वाले बच्चे आकर के किसी एक जगह पर के पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो ये होता है समावेशन। फिर चाहे वो मानसिक रूप से हो, चाहे शारीरिक रूप से हो, चाहे फाइनेंशियल हो, चाहे जातिवादी हो, चाहे समाज से हो, चाहे भाषा के आधार पर विभिन्न हो, सबको एक जगह ला करके पढ़ाना सिखाना ही क्या होता है, समावेशन कहलाता है, ठीक है। तो यही कह रहे हैं किससे बढ़ावा मिलेगा, कह रहे हैं विभेदी विभेदित निर्देश से। तो विभेदित निर्देश तो सही चीज़ है ना, डिफरेंशिएटेड, अलग अलग चीज़ें आएंगी तभी तो इसको बढ़ावा मिलेगा, क्योंकि इसका मीनिंग ही यही होता है। तो इसका करेक्ट आंसर ही ए हो गया। बाकी मानकीकृत नहीं, पृथक तो बिल्कुल नेगेटिव, नामीकरण, ये सारे वर्ड ही नेगेटिव है। मैंने टैग वर्ड भी पढ़ा रखा है, पॉजिटिव नेगेटिव, जाकर के देख लीजिएगा, बहुत काम आएगा, ठीक है। चले आगे बढ़े, <clears throat> अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए। अगले क्वेश्चन में आपसे क्या कहना चाह रहा है, अपनी कक्षा में एक दृष्टिबाधित विद्यार्थी की विशिष्ट जरूरतों को ध्यान में रखकर एक अध्यापिका को क्या शिक्षा शास्त्रीय समायोजन करने चाहिए। भाई देखो, अगर आप एक टीचर बनती हैं या बनते हैं, ठीक है, तो आप आपके क्लास में अगर कोई भी दृष्टिबाधित बच्चा है जिसको देखने में थोड़ी प्रॉब्लम है, तो आप क्या करना चाहोगे, कैसा सपोर्ट दोगे? कह रहा है दृश्य प्रस्तुतिकरण करोगे तो देखने वाली चीज़ें थोड़ी दे दोगे, जब उसे देख ही नहीं पा रहा बेचारा तो वो देख के क्या करोगे, ठीक है। दूसरा क्या कह रहा है, सख्त पाठ्यचर्या का पालन करवाओगे, अरे नहीं, ये तो बिल्कुल ही गलत हो गया, ठीक है ना। कह रहा है स्पर्शी संसाधनों का इस्तेमाल करवाओगे, बिल्कुल सही है। आप कोशिश करोगे कि ब्रेल लिपि में चीज़ें अवेलेबल कराओ, बुक्स अवेलेबल कराओ उसे, या कोई ऐसी चीज़ इंस्ट्रूमेंट दिखा रहे हो तो उसको टच करा करके फील कराओ, ठीक है ना। तो ऐसी चीज़ों को आप सपोर्ट करोगे। तो यहाँ सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाता है। कह रहा है मानकीकृत मूल्यांकन, ये तो नेगेटिव होता है, ठीक है, समझ गए। आगे बढ़ चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा चाह रहा है, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, मैं चाहूंगा कि इसका आंसर आप खुद ही दे दो। कह रहा है नीरा मिडिल स्कूल में पढ़ती है और अक्षरों को लेकर के भ्रमित रहती है, जैसे कि माँ को न पढ़ देती है, यह किसका विशिष्ट लक्षण है? तो बताओ जब पठन वैकल्य होता है तो किसका लक्षण होता है? तो इसको बोलते हैं डिसलेक्सिया या पठन वैकल्य बोलते हैं, जो कि बी ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट, ठीक है ना। तो इसका मैंने भी इसकी भी वीडियो क्लास आप लोगों के लिए बना दी है, बहुत अच्छी ट्रिक से याद कराया हूँ सारे तरह के विकार को, तो उसको भी देख लीजिएगा। आगे बढ़ें, चलो आ जाते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अब मैं थोड़ा थोड़ा टायर्ड फील कर रहा हूँ, मैं क्वेश्चन को करा के जल्दी खत्म करता हूँ क्लास आज, ठीक है। अगला क्या कह रहा है, प्रेम किसी समस्या को हल करने के लिए बहुत सारे अलग अलग तरीकों को समझ रखता है, ठीक है, तो अच्छा बच्चा है, और चर्चा करते समय हमेशा नए विचारों को पेश करता है, या निम्नलिखित में से किसकी विशेषता है? तो भाई सिंपल सी बात है, जितने ज़्यादा सोचने विचारने की क्षमता होगी बच्चे के अंदर, अलग अलग विचार प्रस्तुत करेगा, उतना ही वो क्रिएटिव बंदा होगा, तो क्रिएटिव होगा तो रचनात्मक होगा, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाता है, ठीक है ना। तो इसमें ज़्यादा सोच विचार करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा आगे बढ़ चलते हैं, अगला देखो। <clears throat> अगला आपसे कह रहा है कि शिक्षकों को बच्चों की असफलता को किस प्रकार दिखाना चाहिए या देना चाहिए। मान लो बच्चे का कम नंबर आ गया तो कैसे दिखाना चाहिए, ठीक है ना। तो कह रहे बच्चों के लिए शर्मनाक और अपमानजनक होना चाहिए। अरे बाप रे, ऐसे वर्ड ही पहली बात नहीं यूज करना है, ठीक है ना। तो ये हो गया, तो ये तो गलत हो गया। कह रहे हैं शिक्षक के लिए शर्मनाक और अपमानजनक नहीं, टीचर के लिए भी इतना बुरा नहीं होना चाहिए। देखो जब कभी बच्चा फेल होता है तो इसका सिंपल सा मीनिंग है कि पूरा स्कूल सिस्टम फेल हुआ है, ये ध्यान रखना। ना केवल बच्चा, ना पेरेंट्स, ना टीचर, पूरा स्कूली इन्वायरमेंट की गलती है। कभी भी बच्चे को लेकर के उंगली आप नहीं उठाओगे कि आप क्यों फेल हुए, ना तो उसे दंडित करोगे, ठीक है ना। कभी भी अगर कुछ फेल होता है तो पूरी संस्था, पूरा इन्वायरमेंट फेल होता है, ना कि बच्चा फेल होता है। ये बात दिमाग में छाप लीजिए अपने, ठीक है। तो यहाँ पे तो ये गलत हो गया। कह रहा छात्रों और उनके माता पिता क्षमताओं पर प्रतिबंध, ये भी नहीं होगा। कह रहा है स्कूल प्रणाली को अनुकूल वातावरण ना प्रदान करने प्रदान कर पाने का प्रतिबिंब, बिल्कुल सही है। आप ये लगा सकते हो लक्षण कि टीचर मतलब स्कूल ने ही सही चीज़ें नहीं प्रोवाइड करी, अगर बच्चा फेल होता है तो पूरा सिस्टम फेल होता है, यानी कि स्कूल फेल होता है। ये आप बहुत याद रखना बात, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा डी हो जाएगा। आगे बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्या कहना चाह रहा है, कह रहा है सक्रिय जुड़ाव मतलब एक्टिव एंगेजमेंट, ठीक है, निम्न में से किसके द्वारा बढ़ावा नहीं दिया जाता है, ठीक है ना। तो सक्रिय जुड़ाव किससे नहीं बढ़ावा मिलेगा? एक्टिव जुड़ाव का मतलब होता है जैसे आग आप हमारी क्लास से एक्टिव तरीके से जुड़े हैं, ये हमें कैसे पता चलेगा?
आप क्वेश्चन कर रहे हैं या मैं जो क्वेश्चन पूछ रहा हूँ उसका जवाब दे रहे हैं, या कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो उसको कमेंट कर रहे हैं कि सर ये मैं थोड़ी इसको थोड़ा ऐसे करा देते। तो अगर वार्तालाप चलता है, पूछताछ चलती रहती है, DSCUSSION होता रहता है, तो वहाँ पे एक्टिव जुड़ाव बोलते हैं कि आप एक्टिव रूप से पढ़ रहे हैं। कुछ बच्चे होते हैं क्लास भी देख लेंगे, सब्सक्राइब भी नहीं करेंगे, पढ़ के चले जाएंगे, ठीक है, वो एक्टिव नहीं होते हैं। कम से कम सब्सक्राइब तो करो, लाइक तो करो कि एक्टिविटी कुछ तो दिखाओ ना। तो एक्टिव का मतलब ये होता है कि कितने प्रश्न पूछते हो कि या कैसे कमेंट करते हो, कितना एक्टिव दिखाते हो खुद को, ठीक है ना। तो ये होता है क्या यहाँ पे, लेकिन नेगेटिव पूछ रहा है तो ये तो पॉजिटिव है, ये नहीं होगा आंसर। रटना स्मरण करना ये बिल्कुल गलत है, तो यही आंसर हो जाएगा क्योंकि ये नेगेटिव टैग वर्ड है, किसी भी क्वेश्चन को आपको रटना नहीं है। खोज विधि बिल्कुल सही है, आप नए नए जवाब लेके आते हो तो ये पॉजिटिव है, ये आंसर नहीं होगा। संवाद करते हो, मैंने बोला ना डायलॉग्स वगैरह, कमेंट करते हो सारी चीजें, तो ये पॉजिटिव में आता है, तो ये एक्टिव जुड़ाव की बात करता है, ठीक है ना, एक्टिव एंगेजमेंट की बात करता है। तो I think अब आपको अच्छे से क्लियर हो जाना चाहिए। आगे बढ़े, चलो अगले क्वेश्चन पे आप बढ़ चलते हैं। कितने सारे क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, कह रहा है यदि कोई बच्चा स्कूल में अच्छा प्रदर्शन करने में असमर्थ है तो शिक्षक को चाहिए। देखो बच्चा असमर्थ है तो शिक्षक क्या करेगा, वे शैक्षणिक रणनीतियों और स्कूल के माहौल पर चिंतन करे। हाँ ये कर सकते हैं भाई, अगर नहीं सीख पा रहा है तो सिस्टम गड़बड़ है, ये दिक्कत है। हमने बताया ना कि अगर बच्चे को समझ में नहीं आ रहा है तो आपको ये नहीं करना है कि बच्चे की गलती है, नहीं, स्कूल में कुछ प्रॉब्लम है, ये दिमाग में बैठा लेना। भले ही एक तरह से सपोर्टिव ना लगे, लेकिन हकीकत यही है कि वे शैक्षणिक रणनीतियों और स्कूल के माहौल पर चिंतन करें, बिल्कुल सही है। करें बच्चे को सजा दें, ये तो बिल्कुल गलत हो गया। करें बच्चे को कम योग्यता वाले बच्चों के लिए बने एक अलग संकाय में स्थानांतरित करें, गलत हो गया, ठीक है ना। अगला क्या करें, करें बच्चों की सामाजिक पृष्ठभूमि का पता लगाएं, क्योंकि कुछ समुदाय के बच्चे सीखने के लिए सक्षम नहीं है, ये गलत है। सारी दुनिया सीखने के लिए सक्षम है, ठीक है ना। सारी गलती किसकी होती है, संस्था की। आप कभी भी क्वेश्चन करोगे तो इस चीज़ का ध्यान रखना, बच्चे पे उंगली नहीं उठाना। पूरी स-, अगर बच्चा फेल हुआ तो पूरा सिस्टम फेल हुआ, पूरा स्कूल रणनीति फेल हुई है, ठीक है। तो इसका I think आपको अच्छे से क्लियरिफिकेशन हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। यहाँ आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी एक रचनात्मक शैक्षणिक रणनीति नहीं है। नेगेटिव आंसर पकड़ना है आपको, ठीक है। कह रहा है सहज ज्ञान युक्त अनुमानों को प्रोत्साहित करना, प्रोत्साहन तो पॉजिटिव है, नेगेटिव पूछ रखा है। कह रहा है चर्चा के अवसर प्रदान करना, पॉजिटिव आंसर है। अगला क्या कह रहा है आपसे, कह रहा है छात्रों को पाठ्य पुस्तक के उत्तरों को ज्यों का त्यों प्रस्तुति पुनरूप सॉरी पुनरुत्पादित करने के लिए प्रोत्साहन करना, नहीं, ये गलत है, ठीक है ना, ये नेगेटिव चला जाएगा, रचनात्मकता की बात नहीं है। मैं आपसे कह दूं कि जो लिखा है सीधा सीधा छाप दो, ऐसा थोड़ी होता है, ठीक है ना, तो ये नेगेटिव हो जाता है। कह रहा है निर्देश खोज अवसर देना, ये पॉजिटिव है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा। चलो आगे बढ़ चलते हैं।
तो बताइए कौन कौन है जो 20 के 20 पेपर पूरा देखेगा मेरी क्लास को, ठीक है, कमेंट कीजिएगा जरूर। अगला कथन कह रहा है आपसे, अब मुझे पता है बहुत सारे बच्चे होंगे जो एग्जाम के टाइम पे देखेंगे धड़ाधड़ से एक दिन में पाँच पाँच क्लासेस निपटाओगे आप लोग, कोई बात नहीं है, वो भी एक अच्छी हैबिट होती है, कोई वो नहीं होता कि आप अदर कुछ पढ़ाई कर रहे होंगे, कोई भी चीज़ हो सकता है। देखिए कथन ए क्या कह रहा है, कह रहा है सीखने की प्रक्रिया के दौरान बच्चों द्वारा की गई त्रुटियों को उनके संज्ञानात्मक विकास के लिए, विकास के एक भाग के रूप में देखना चाहिए। बिल्कुल सही है, बच्चा अगर सीख रहा है, वो गलती कर रहा है, तो वो इसका मतलब सही डायरेक्शन में जा रहा है, ठीक है ना, तो वो पॉजिटिव होता है। अगर आप लाइफ में कुछ कर रहे हैं और आप पे उंगली उठाई जा रही है तो समझ लीजिएगा कि आप सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, ठीक है, तो ये तो बिल्कुल पॉजिटिव है। अगला क्या कह रहे हैं, बच्चे वयस्कों की तुलना में चीज़ों को अलग तरीके से तरह से सीखते हैं, ये भी सही है। बच्चा कभी खुद से बातें करके सीखता है, तो यही इसका कारण भी है और व्याख्यान भी करता है। इसका करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा ए हो जाएगा, दोनों सही हैं और आर व्याख्या भी करता है। तो आप इसको दो बार पढ़िएगा, आपको समझ आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ चलते हैं, ठीक है। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो नो डाउट आप एक बहुत ही अच्छे स्टूडेंट हैं और यकीन मान के चलिए अगर जो इन सारी क्लासेस को फॉलो कर रहा है आप में से एक ना एक कोई बच्चा होगा जो 30 में 30 लाएगा, बाकी 25 प्लस सबके आएंगे 30 में से, ठीक है ना। CDP की मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं एक भी पेपर नहीं छोड़ूंगा, कहीं से भी पेपर आ जाए सारा इसी में रटवा दूंगा, एकदम से एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। तो ये आज का I think आपका लास्ट क्वेश्चन होगा, पढ़िए क्या कहना चाह रहा है। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी भावना सार्थक सीखने के लिए प्रक्रिया को सुगम बनाती है, ठीक है ना। तो मैं इसका आंसर नहीं दूंगा, ये आपके लिए होमवर्क होगा, पर मैं आपको हिंट दे देता हूँ। आप अच्छा तब सीखते हैं जब आप खुश रहते हैं, पॉजिटिव रहते हैं, आपके विचार अच्छे रहते हैं, ठीक है ना, आप हैप्पी फील करते हैं तो आप अच्छा सीखते हैं, ठीक है ना। तो मैं कोशिश करूंगा आप लोग आंसर करोगे कि लास्ट वाले का आंसर क्या है, ए बी सी डी में आप लिख दोगे या जो पूरा लिख सकता है वो पूरा लिख देगा, ठीक है। तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है, कब अच्छा सीखते हैं, तो मैंने हिंट दे दिया है। बच्चा जब क्या होता है, बहुत पॉजिटिव फील करता है, उत्साहित होता है, तो आंसर पकड़ लीजिए क्या, ठीक है। चलिए आज का क्वेश्चन यहीं तक रखते हैं, सॉरी आज की क्लास को, फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट क्लासेज में। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care, thank you so much, जय हिंद।